हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 की गणित के सबसे महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न को देखने वाले हैं, जो आपके 27 फरवरी को होने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है। इसमें उन्हीं सभी सवालों को लिए हैं जो आपके पिछले साल के पेपरों में कई बार रिपीट हो चुका है, जैसे आपके 2023, 2022, 2020, 2019 और 2018 में ये सभी पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है। ठीक है, जितने भी प्रश्न है हंड्रेड परसेंटेज एक प्रकार का वायरल प्रश्न है। ठीक है, ये 2024 के बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सभी आने वाले सवाल हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने पहला नंबर का सवाल है, यदि समीकरण दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह में यक्स का मान दो है तो वाई का मान का संगत मान पूछ रहा है। यहाँ वाई का मान पूछ रहा है कि वाई का मान क्या होगा। यहाँ पे ऑप्शन आपका चार दिया है। तो इस प्रकार का सवाल जब भी आएगा, देखिए आपको हल कैसे करना है। यहाँ पे देखिए आपका समीकरण है कि दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर तेरह। ठीक है, यहाँ यक्स का मान कितना दिया है आपका, दो दिया है, तो यहाँ पे यक्स के जगह पे दो रख लीजिए, यानी दो गुणे यक्स के जगह पे कितना रखेंगे, दो प्लस तीन वाई बराबर तेरह। ठीक है, देखिए दो दूना के चार होगा, प्लस तीन वाई बराबर कितना हो जाएगा आपका, तेरह होगा। ठीक है, देखिए तीन वाई तेरह, चार को पक्षांतर करेंगे तो इधर का माइनस चार हो जाएगा, तीन वाई कितना बचेगा, नौ बचेगा ना, तेरह में चार के नौ। यहाँ पे वाई बराबर क्या हो जाएगा, नौ, और तीन को पक्षांतर करेंगे बटा में तीन, देखिए तीन के तितली के नौ, कितना आया वाई का मान, तीन आया ना। तो यहाँ ऑप्शन में देखिए तीन कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में देखेंगे तो ये सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था। अब देखिए आपका अगला नंबर का सवाल क्या है, दूसरा नंबर का ध्यान दीजिए। देखिए आपका दूसरा नंबर का सवाल है कि समीकरण यक्स माइनस वाई बराबर दो और यक्स प्लस वाई बराबर दो का हल होगा, यानी आपको यहाँ पे हल करके यक्स और वाई का मान ज्ञात करना है। देखिए इस समीकरण को आप कैसे हल करेंगे, सिंपल तरीका से हम हल करना है। देखिए यहाँ पे यक्स माइनस वाई बराबर कितना है, दो है, इस समीकरण एक मान लीजिए, और यक्स प्लस वाई बराबर कितना है, दो है, तो इसको समीकरण नंबर दो मान लीजिए। ठीक है, मान लीजिए आप। अब क्या करना है कि यहाँ से देखिए y और y, यहाँ माइनस वाई है प्लस वाई, तो y y cut रहा था, यहाँ पे जोड़ने पर क्या लिखेंगे, जोड़ने पर, इन दोनों समीकरण क्या करेंगे, जोड़ने पर, इन दोनों समीकरण को आपस में जोड़ लीजिए। देखिए यक्स यक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो यक्स और माइनस वाई है प्लस वाई, तो घटेगा तो जीरो हो जाएगा, यानी वाई में से वाई गया जीरो। देखिए दो दो कितना हो जाएगा, चार, तो यक्स बराबर चार, दो को पक्षांतर करेंगे बटा में दो होगा।
यक्स बराबर दो एक दो दूना के चार, तो यक्स बराबर यक्स का मान कितना आया, दो आया ना। अब इस यक्स का मान किसी भी समीकरण एक में रख लीजिए। चलिए समीकरण नंबर एक यहाँ पे लिखते हैं, उसी में रख लेते हैं, ठीक है। ये समीकरण नंबर एक है, यक्स के जगह आप कितना रखेंगे, दो और माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, दो। देखिए माइनस वाई दो को पक्षांतर कर लीजिए, दो और माइनस दो, तो वाई बराबर माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, जीरो, दो में से दो गया जीरो हो जाएगा। ये माइनस माइनस इधर करेंगे तो आपको पता होगा जीरो जो होता है ना माइनस होता है ना प्लस होता है, तो वाई का मान कितना आएगा आपका, जीरो होगा। माइनस हटा देंगे सिर्फ यहाँ से ना, तो इसका मतलब यक्स का मान दो, वाई का मान जीरो हुआ। तो अब यहाँ यक्स का मान दो देखिए कहाँ पे दिया है, तो ये ऑप्शन में नहीं दिया है, यक्स का मान दो दिया है, वाई का मान जीरो, यानी कि बी वाला ऑप्शन आपको क्या होगा, करेक्ट होगा। देखिए आप डी वाला ऑप्शन मत लगा दीजिएगा। देखिए यक्स का मान माइनस में दो दिया है, जो कि आप हल किए हैं, तो यक्स का मान किस में आया, प्लस में दो आया है ना, तो यहाँ यक्स का मान प्लस वाला लगाना है आपको, ठीक है। समझ में आ गया होगा कैसे आंसर लगाना है आपको। अब देखिए तीसरा नंबर का सवाल क्या है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। तीसरा नंबर का कि रेखाओं A one x plus B one y plus C one equal to zero तथा A two x plus B two y plus C two equal to zero का एक अद्वितीय हल होगा। क्या यहाँ पे दिया है, अद्वितीय हल। तो अद्वितीय हल का कंडीशन क्या होता है, देखिए फ्रेंड्स ये दो चर वाले रैखिक समीकरण है, इसका फार्मूला को देखिए तुरंत आंसर आप निकाल सकते हैं। ये देखिए तीन फार्मूला होता है दो चर वाले रैखिक समीकरण के, तीनों फार्मूला को एक जगह देख लीजिए। देखिए दो च, दो चर वाले दो चर वाले रैखिक समीकरण देंगे आपको। देखिए A one x plus B one y plus C one equal to zero इस प्रकार के एक समीकरण हो, A two x plus B two y plus C two equal to इस प्रकार का एक समीकरण हो। तो इस तीनों फार्मूला को अब याद रख लीजिए। जब A one upon A two is not B one upon B two, जब A one upon A two का मान B one upon B two के मान के बराबर नहीं होगा तो इसका एक हल होगा, जिसे हम क्या कहते हैं अद्वितीय हल के नाम से भी जानते हैं। और ये दोनों रेखा जो होती है, दो रेखा है ना, दो चर वाले रेखा के समय दो रेखा होगा, तो एक दूसरे क्या करेंगे, प्रतिच्छेद करेंगे। देखिए इस तरह बनाया गया है, तो इसका मतलब ये प्रतिच्छेद कर रहा है। तो पूरा एक कंडीशन हम लिख लीजिए, इसका एक हल होगा या इसे ही एक हल को ही हम क्या कहते हैं अद्वितीय हल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। दूसरा फार्मूला आप लिख लीजिए, इस फार्मूले को एक जगह लिख लीजिए, इस पर बहुत सवाल आपको अभी लगाने वाले हैं, ठीक है। देखिए A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two, जब तीनों आपस में A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two तीनों मान आपस में बराबर आएगा, इसे बोलते हैं कि अनंत हल होगा। अनंत हल को ही बोलेंगे अनेक हल ना, अनेक हल होगा। इसका मतलब दोनों रेखाएं जो होती है संपाती होती है। संपाती का मतलब ये रेखाएं जो होती है एक दूसरे के ऊपर होगा, दोनों रेखा एक दूसरे के क्या होगा, ऊपर होगा, ठीक है। इसमें तीसरा आता है कि A one upon A two बराबर B one upon B two is not C one upon C two. इसका मतलब हुआ A one upon A two और B one upon B two का मान बराबर होगा, लेकिन C one upon C two का मान बराबर नहीं होगा। तो इसका मतलब होगा कि कोई हल इसका नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा। और ये रेखाएं क्या होगी, समांतर होगी, एक दूसरे के क्या होगी, समांतर होगी, ठीक है।
देखिए ये तीनों इसका फार्मूला है, इसको दो चर वाले रैखिक समीकरणों को एक जगह लिख लीजिए। देखिए अब यहाँ पे सवाल को देखिए, अब कह रहा है अद्वितीय हल होगा, तो अद्वितीय हल का देखिए अद्वितीय हल, इसका कंडीशन क्या है, A one upon A two is not B one upon B two होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए A one upon A two, तो देखिए यहाँ पे ये कंडीशन बना लीजिए, कंडीशन, ठीक है। तो यहाँ पे A one upon A two is not B one upon B two होगा, तो ये वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इज नॉट होगा तो इसका मतलब होता है अद्वितीय हल, समझ में आ गया ना। इस तीनों फार्मूला को एक जगह आप जरूर लिख लीजिए। चलिए चौथे नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए चौथा नंबर का आपके सामने सवाल क्या है और इसे कैसे आप हल करेंगे। देखिए आपका चौथा नंबर का सवाल है कि दो संख्याओं के योगफल और अंतर क्रमशः आठ और दो है तो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे इस सवाल में आपका योगफल दिया है आठ होना चाहिए और अंतर कितना होना चाहिए, दो, अंतर मतलब घटाना। देखिए इसको बिना लगाए आप ऑप्शन से लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो दो संख्या दी इन दोनों को जोड़ के देखिए छः दो आठ आ रहा है और इसको घटा के देखिए छः में से दो गया चार आ रहा है ना, लेकिन आपका अंतर घटाना कितना आना चाहिए, दो आना चाहिए, जो कि ये वाला ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। अगला ऑप्शन देखिए सात में एक जोड़ेंगे तो आठ आएगा, लेकिन सात में से एक घटाएंगे तो दो नहीं आएगा, तो ये ऑप्शन इसी तरह गलती हो जाएगा। देखिए एक में दो जोड़ेंगे तो आपको आना चाहिए आठ, लेकिन आ रहा है तीन, तो ये ऑप्शन गलती हो जाएगा। अब देखिए बी वाला, देखिए इसका योग करेंगे तो पाँच और तीन जोड़ेंगे तो आठ होगा, लेकिन पाँच में से तीन घटाएंगे तो दो, ठीक है, दोनों आ रहा है ना, तो इसका मतलब इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसे बिना लगाया भी आप आसानी तरीके से इस प्रकार से आप हल कर सकते थे। अगला देखिए पांचवा नंबर का सवाल क्या है आपका, देखिए ध्यान दीजिए कि समीकरण यक्स प्लस दो वाई बराबर सत्तर और दो एक्स प्लस लेमडा वाई बराबर पैंतीस का कोई हल नहीं है। आप कंडीशन दे दिए कोई हल नहीं है, यदि लेमडा का मान होगा तो लेमडा का मान उस समय क्या होगा, ठीक है। अब देखिए इस प्रकार के सवाल को आपको कैसे लगाना है, ध्यान दीजिएगा, आप आसानी से लगा सकते हैं। पर देखिए यहाँ पे यक्स प्लस दो वाई, इस सत्तर को इधर है तो इधर पक्षांतर तो माइनस सत्तर हो जाएगा बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ से देखिए दो एक्स प्लस लेमडा वाई पैंतीस इधर है तो पक्षांतर करेंगे तो माइनस पैंतीस बराबर जीरो हो जाएगा। यहाँ पे क्या करेंगे ए वन ए वन देखिए यहाँ पे वन है, A one x plus B one y plus C one equal to zero, यहाँ पे A two x plus B two y plus C two equal to zero से तुलना कर दीजिए। यहाँ तुलना करेंगे तो ए वन का मान कितना हो जाएगा, देखिए यक्स का यहाँ पे कुछ नहीं गुणांक है तो एक है, तो यक्स बराबर ए वन का मान एक हो जाएगा। यहाँ पे बी वन का मान कितना हो जाएगा दो, और सी वन का मान यहाँ पे माइनस सत्तर है तो सत्तर हो जाएगा, माइनस सत्तर, ठीक है।
देखिए यहाँ से कर ले, यहाँ पे ए टू का मान कितना हो जाएगा, ए टू का मान दो होगा और बी टू का मान कितना हो जाएगा, लेमडा होगा, और सी टू का मान कितना हो जाएगा, चलिए सी टू के यहाँ लिख देते हैं माइनस पैंतीस है तो माइनस पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका क्या है कि आ, कोई हल नहीं है ना, कोई हल नहीं है। देखिए इसका कंडीशन क्या है, आपको बताए थे ना फार्मूला, ये देखिए कोई हल नहीं होगा, तो देखिए यहाँ पे है इसका कंडीशन कोई हल नहीं है, इसका मतलब A one upon A two बराबर B one upon B two होना चाहिए, लेकिन C one upon C two नहीं होना चाहिए। देखिए तो यहाँ पे आपका कोई हल नहीं होगा, तो अभी फार्मूला देखा A one upon A two बराबर होना चाहिए B one upon B two के, और ये बराबर नहीं होगा C one upon C two के। यहाँ पे सब मान रख लीजिए, ठीक है, मान रख के हल कर लेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे रख के हल करते हैं। ए वन का मान एक है, ए टू का मान कितना दो है, बी वन का मान कितना है दो, बी टू का मान कितना है लेमडा है, इज नॉट, ठीक, सी वन का मान कितना है माइनस सत्तर है, और यहाँ सी टू का मान माइनस पैंतीस है, ठीक है। इस तरह कर लेंगे आप। अब करने के बाद देखिए कैसे हल करेंगे। अब ये बराबर नहीं है तो इसको लेकर तो चलना नहीं है आपको, सिर्फ इसी को लेकर चलिएगा, ये दोनों मान को लेकर चलिएगा। आपको लेमडा के एक में गुणा करेंगे लेमडा होगा, और दो का दो में करेंगे, देखिए ये लेमडा हो गया, दो का दो में करेंगे दो दूना के चार, यानी लेमडा का मान कितना आया आपका चार आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को हल करना है। जब ये फार्मूला जो कंडीशन बताए तीनों कंडीशन जानते रहेंगे तो इस सवाल को आप सिंपल तरीका से हल कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ लेमडा का मान कितना आया आपका, तो लेमडा का मान आया चार, तो देखिए पांचवा का कौन सा सही होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार सवाल को लगाना है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए छठवां नंबर का आपका सवाल क्या है कि समीकरण तीन एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस सी बराबर जीरो के मूल, देखिए यहाँ पे समान मूल समान हो तो सी का मान ज्ञात कीजिए। चलिए ये द्विघात समीकरण है, इसके सभी फार्मूला को देख लेते हैं जिस पे सवाल आपसे लगवाएंगे। देखिए द्विघात समीकरण है, इसमें क्या है A X square plus B X plus C equal to zero, इस प्रकार द्विघात समीकरण दिया रहेगा। तो इसमें देखिए आपका अभिव्यक्तिकरण क्या होता है, डी बराबर B square minus four A C होगा, क्या होगा B square minus four A C होगा। इसका पहला सूत्र आपका बनता है कि B square minus four A C जो होगा जीरो से यदि बड़ा होगा, यानी इसका हल करेंगे और जीरो से बड़ा होगा और वो आया पूर्ण वर्ग, ठीक है, पूर्ण वर्ग आएगा। तो इसका फार्मूला बनता है कि वास्तविक और परिमेय संख्या क्या होगा, वास्तविक होगा परिमेय होगा। इसके अलावा देखिए B square minus four A C जो होगा जीरो से बड़ा होगा तो ये पूर्ण वर्ग नहीं है, इसका मतलब क्या होगा पूर्ण वर्ग नहीं है, और फार्मूला बनेगा वास्तविक अपरिमेय और असमान होगा। अगला देखिए तीसरा जो बनेगा B square minus four A C जो होगा जीरो से छोटा हो यानी ऋणात्मक, इसका मान क्या आएगा ऋणात्मक होगा ना, जीरो से कम होने का मतलब क्या होगा ऋणात्मक। और इसका कंडीशन बनेगा कि ये काल्पनिक एक प्रकार की संख्या होगा, कैसी संख्या होगा काल्पनिक होगा। अगला देखिए B square minus four A C बराबर जीरो आ जाए तो ये होता है वास्तविक और मूल क्या होंगे समान होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सवाल में कहा कि मूल क्या है आपके समान है, तो कौन सा कंडीशन लगेगा B square minus four A C बराबर जीरो लगेगा, क्या लगेगा B square minus four A C बराबर जीरो। इस पे आपको क्या करना है सवाल लगाना है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि तीन एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस सी बराबर क्या होगा, जीरो। यहाँ पे देखिए तुलना कर दी, A x square plus B x और प्लस सी बराबर जीरो से तुलना करेंगे। देखिए ए का मान कितना हो जाएगा, ए का मान तीन होगा, यानी कि एक्स स्क्वायर का गुणांक तीन है तो तीन हो जाएगा, और बी का कितना हो जाएगा, बारह है तो बारह हो जाएगा, और सी का मान कितना होगा, यहाँ देखिए सी का मान सी दिया है तो सी होगा। अब मूल समान है तो इसका कंडीशन बताएं, B square minus four A C बराबर कितना होता है, जीरो। यहाँ बी का मान कितना है, देखिए बारह, बारह के स्क्वायर कर लीजिए माइनस, देखिए बारह के स्क्वायर कर लीजिए ना, चार गुणे ए का मान तीन है और सी का मान तो सी है बराबर जीरो। देखिए बारह के स्क्वायर एक सौ चौवालीस माइनस चार का तीन करेंगे चार तीन बारह सी बराबर जीरो, ठीक है। अब यहाँ पक्षांतर कर लेंगे तो बारह सी को इधर पक्षांतर कर लेते हैं, तो देखिए एक सौ चौवालीस बराबर ये बारह सी माइनस है तो इधर आकर प्लस हो जाएगा तो बारह सी हो जाएगा। अब बारह को पक्षांतर करेंगे तो एक सौ चौवालीस और बारह इसके नीचे आ जाएगा, यहाँ सी हो गया, बारह के बारह, बारह से एक सौ चौवालीस बारह बारह कटेगा, ठीक है, यानी कि बारह बराबर सी। तो सी का मान कितना आया आपका, बारह आया ना। तो इस सवाल को इस प्रकार से आप एकदम सिंपल तरीका से लगा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए बारह सी का मान कितना आया आपका, सी का मान बारह है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। अगला सातवां नंबर का सवाल देखिए, आप ध्यान दीजिएगा कैसे लगाना है। द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस एक बराबर जीरो के मूल होंगे। इसके मूल बताना है कि मूल क्या होगा, वास्तविक और बराबर होगा, वास्तविक नहीं है, वास्तविक और भिन्न है, वास्तविक है, है क्या। तो पहले इस सवाल को आप हल कीजिए। देखिए कैसे हल करेंगे, अभी आपको बताया ना, जब मूल वास्तविक है नहीं है तो पहले आप क्या कीजिएगा, B square minus four A C बराबर हल कीजिएगा ना कि B square minus four A C का मान आता क्या है, यानी विविक्तिकर ज्ञात कीजिएगा, पहले इसको ज्ञात कीजिएगा। देखिए अभी तुलना करना आप सभी को सिखाएं कि कैसे तुलना करना है, तो देखिए आपको तुलना करके फिर बता दे रहे हैं। दो x square minus four x plus one बराबर जीरो, ठीक है। यहाँ पे A x square plus B x और प्लस सी बराबर जीरो से तुलना करेंगे तो ए का मान कितना हो जाएगा, देखिए एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर काटेंगे तो ए बराबर दो और बी का मान कितना हो जाएगा, देखिए एक्स का तो माइनस कितना हो जाएगा, चार होगा, और सी का मान कितना होगा, एक हो जाएगा। अब यहाँ पे B square minus four A C निकाल दीजिए, तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा बी का मान कितना है, माइनस चार है ना, बी का मान कितना है माइनस चार, तो यहाँ माइनस चार का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए का मान कितना है दो और सी का मान एक। चलिए इसको हल करते देखते हैं कितना आता है। देखिए चार के स्क्वायर करेंगे, चार चौको सोलह, चार दूना के आठ, अब सोलह में से आठ घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, आठ होगा। अब ये देखिए जो B square minus four A C निकाले हैं, आठ आने का मतलब क्या हो गया, ये जीरो से धनात्मक है ना, तो ये जी इसका मान धनात्मक होने का मतलब क्या होता है कि इसका मान जीरो से बड़ा होगा। अब जीरो से बड़ा होगा तो देखिए आप कंडीशन देख लीजिए, इसका सभी कंडीशन बताए ना। तो देखिए जब जीरो से बड़ा होगा तो इसका मतलब होता है वास्तविक होता है, परिमेय होता है, असमान होता है, ठीक है। और यहाँ पे वास्तविक अपरिमेय असमान, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब दोनों कंडीशन में पूर्ण वर्ग है और पूर्ण वर्ग नहीं है। तो यहाँ पे देखिए आठ जो आया है आपका पूर्ण वर्ग थोड़ा नहीं है। पूर्ण वर्ग का मतलब होता है जिसका वर्गमूल आसानी से निकल जाए, ठीक है। तो आठ का वर्गमूल तो निकलेगा नहीं, तो पूर्ण वर्ग नहीं है। यहाँ पे देखिए पूर्ण वर्ग नहीं है तो इसका मतलब वास्तविक अपरिमेय असमान होगा, ठीक है। ये दूसरा वाला कंडीशन आपका होगा। अब यहाँ पे देखिए क्या दिया है, वास्तविक और बराबर, तो ये वाला ऑप्शन तो होगा नहीं। कह रहा है वास्तविक नहीं, ये ये भी गलत है। वास्तविक खैर सिर्फ यहाँ पे केवल वास्तविक दिया है तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। वास्तविक और भिन्न होगा तो ये वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा ना। देखिए यहाँ पे क्या है, वास्तविक है अपरिमेय असमान, असमान का मतलब क्या होता है, भिन्न भिन्न मान होता है ना। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा, ये वाला आपका सही हो जाएगा, बी वाला। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। अब देखिए आठवां नंबर का सवाल ध्यान दीजिए कैसे लगाना है। कह रहा है कि यदि समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस के बराबर जीरो के मूल बराबर हैं तो के का मान ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे फिर दे दिया ना कि मूल क्या है आपके बराबर है। जब मूल बराबर होगा तो आपका क्या है, विविक्तिकर आपका क्या निकलेगा, ये देखिए अभी बताया था ना कि b square minus four a c बराबर क्या होगा, जब मूल बराबर होते तो ये कंडीशन होता है। कंडीशन तो ये पता चल गया कि इस पे लगाना है। यहाँ पे देखिए तुलना करेंगे तो अभी बताए हैं आप इस पे तुलना करेंगे, यही तुलना कर देते हैं, a x square plus b x और प्लस सी बराबर जीरो से तुलना करेंगे तो यहाँ पे ए का मान कितना होगा, देखिए ए का मान आपका तीन हो जाएगा और बी का मान कितना हो जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा और सी का मान कितना हो जाएगा, के हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे रख दीजिए मूल बराबर, देखिए बी की जगह कितना रखना, माइनस बारह, माइनस बारह की स्क्वायर कर लीजिए प्लस माइनस देखिए चार गुणे ए का मान कितना, ए का मान तीन है और बी का मान यहाँ सी का मान कितना है, सी का मान के है तो के और बराबर इस किसको करेंगे, जीरो के। देखिए बारह के स्क्वायर एक सौ चौवालीस होगा माइनस चार तय बारह के हो जाएगा बराबर जीरो। बारह के को इधर पक्षांतर कर लेते एक सौ चौवालीस बारह के हो जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, बारह को पक्षांतर करेंगे तो एक सौ चौवालीस बटा के बारह बराबर के, बारह से कटेगा एक सौ चौवालीस बारह बार में, यानी बारह बराबर के हो जाएगा, यानी के का मान कितना आया आपका बारह। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाइएगा, ठीक है। तो के का मान आया बारह। यहाँ ऑप्शन में आठवां का देखिए कौन सा सही होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ नौवां नंबर का सवाल क्या है, आपसे क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि यदि समीकरण यक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस ए बराबर जीरो के कोई वास्तविक मूल नहीं है तो, अब कोई वास्तविक मूल नहीं है, यहाँ पे वास्तविक मूल नहीं है। देखिए जब भी वास्तविक है नहीं है तो उससे नहीं मतलब, आपको हमेशा क्या निकालना है, b square minus four a c निकालिएगा, ठीक है। ये पहले निकालिएगा, देखिए क्या आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे तुलना करेंगे, चलिए तुलना करके आपको बता देते हैं। देखिए x square four x plus a बराबर जीरो है, इसकी तुलना करेंगे a x square plus b x प्लस सी बराबर जीरो से तुलना करेंगे तो ए का मान कितना होगा, यहाँ पे एक्स स्क्वायर गुणांक कुछ नहीं है तो एक है, बी का मान कितना है माइनस चार है, सी बराबर क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, सी बराबर ए है, ठीक है। अब बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी निकालिए, देखिए निकालते हैं, बी के जगह कितना है माइनस चार, माइनस चार का स्क्वायर कर लीजिए और माइनस चार गुणे ए का मान एक है गुणे सी का मान, देखिए यहाँ सी के जगह ए है तो ए रख लीजिए, ठीक है। हल कीजिए, देखिए चार के स्क्वायर करेंगे चार चौक को सोलह हो जाएगा, या माइनस चार ए हो जाएगा और चार ए हो गया। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कह रहा है कि मूल वास्तविक नहीं है, कोई वास्तविक मूल नहीं है, तो इसका कंडीशन देखिए यहाँ पे देखिए, देखिए यहाँ पे कि काल्पनिक मतलब होता है कि मूल वास्तविक नहीं है, काल्पनिक का मतलब होता है मूल वास्तविक नहीं है, अर्थात उसका मान ऋणात्मक होता है, तो इसका मान जीरो से क्या होगा, कम होगा ना। तो यहाँ पे इसका मान जो होगा बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी का मान क्या होगा, जीरो से कम होगा। तो यहाँ पे मूल वास्तविक नहीं है तो जीरो से इसका कम आएगा मान, ठीक है। देखिए कितना होगा, सोलह होगा। अब चार ए को इधर पक्षांतर कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, चार ए हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए सोलह चार को पक्षांतर बटा में चार होगा और ये हो जाएगा ए, ठीक है। चार के हम चार चौको सोलह, तो यहाँ पे चार ए यानी ए का मान क्या होगा, चार से कम होगा, मूल वास्तविक नहीं तो ए का मान चार से कम होगा। तो इसका ऑप्शन देखिए ए का मान चार से कम कहाँ पे है, देखिए ये वाला ए वाला सही है ना आपका, तो इस प्रकार से ए वाला आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से सवाल को लगाना था। ये फार्मूला आप जरूर याद रखिएगा, तभी आप द्विघात समीकरण के जो मूल वास्तविक है नहीं है, काल्पनिक है क्या है, ये आप जानते रहेगा चार वो कंडीशन द्विघात समीकरण में, तब इस सवाल को आप आसानी से लगा सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यहाँ पे दसवां नंबर का सवाल क्या है आपका, समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक बटा तीन बराबर जीरो का विविक्तिकर होगा। यहाँ पे विविक्तिकर ज्ञात करना है आपको ना कि इसका विविक्तिकर क्या होगा, ध्यान दीजिएगा कैसे लगाना है इस सवाल को भी। देखिए पहले सवाल क्या है कि तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस वन अपान तीन बराबर जीरो, इसका तुलना करेंगे A x square plus B x plus C बराबर जीरो से। तो देखिए ए का मान कितना होगा, देखिए ए का मान तीन होगा, बी का मान कितना होगा माइनस दो होगा, ये सी का मान कितना होगा एक बटा के तीन हो जाएगा, ठीक। अब देखिए विविक्तकर ज्ञात करना है तो विविक्तकर का फार्मूला आपको स्टार्टिंग बताया था कि विविक्तकर को दिश दिखाते हैं, इसका फार्मूला होता है B square minus four A C होता है। बस यहाँ मान रख लीजिए, बी का मान माइनस दो है तो माइनस दो का स्क्वायर कर लीजिए, चार गुणे ए का मान कितना है तीन है तो तीन कर लीजिए, सी का मान कितना है एक बटा के तीन है तो एक बटा के तीन कर लीजिए। देखिए दो का स्क्वायर करेंगे दो दूना के चार, यहाँ देखिए तीन से तीन कट जाएगा तो यहाँ बचेगा देखिए चार का एक में गुणा करेंगे चार होगा और चार में चार गया जीरो, तो विव्यक्तिकर क्या आया आपका, विव्यक्तिकर आएगा जीरो, तो इसका आंसर जीरो होगा। चलिए अब ऑप्शन में देखते हैं कि ऑप्शन क्या है इसका। यहाँ पे पूछा कि समीकरण इतना के विव्यक्तिकर होगा तो कितना है जीरो ना, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। अब चलिए अगले नंबर ग्यारहवें नंबर के सवाल को देखते हैं, जिसमें अब समांतर श्रेणी के सभी सवाल लगाते हैं ना, समांतर श्रेणी के।
देखिए समांतर श्रेणी तीन एक माइनस एक माइनस तीन डॉट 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 के लिए सर्वांतर होगा। ठीक है, सबसे सिंपल सा सवाल है। देखिए सर्वांतर ज्ञात करना रहता है तो क्या करते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। सर्वांतर, देखिए सर्वांतर ज्ञात करना रहता है तो जो क्रम से संख्या आती है, जैसे देखिए दो क्रम से है तो अगली संख्या में से पहली संख्या घटाते हैं और सर्वांतर किससे दिखाते हैं, डी से। तो डी बराबर क्या होगा, एक में से क्या करेंगे, तीन को घटाएंगे, माइनस तीन, तो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस दो आएगा। तो इसका सर्वांतर कितना होगा, माइनस दो होगा। तो ऑप्शन देखिए ये वाला सी वाला ऑप्शन क्या होगा, इसका सही होगा, ध्यान दीजिएगा। सर्वांतर जब भी कहेगा तो क्रम के दो नजदीक की जो संख्या लेते हैं, अगली संख्या में से पिछली वाली संख्या घटा के ज्ञात करते हैं। तो इसको आप जानते रहेगा सर्वांतर कैसे निकाला जाता है। अब अगला नंबर देखिए, बारहवां नंबर का क्या है कि एक से पंद्रह तक, सॉरी दोस्तों, एक से दस तक की धनात्मक सम संख्याओं का समांतर माध्य ज्ञात करना है कि समांतर माध्य क्या होगा। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि इस सवाल को आपको लगाना कैसे है। सिंपल सा सवाल है, आप आसानी से सवाल को लगा सकते हैं। देखिए बस ध्यान दीजिएगा, एक से दस तक की पहले सम संख्या लिखिए, एक से दस तक की सम संख्या लिखेंगे तो पहले दो आएगा, दो के बाद चार आएगा, चार के बाद आपका होगा छः, छः के बाद आठ और आठ के बाद दस। ये सभी क्या है, आपकी सम संख्या है। अब देखिए समांतर माध्य ज्ञात करने के लिए क्या होता है, ठीक है, समांतर माध्य कैसे ज्ञात करेंगे। देखिए समांतर माध्य बराबर होता है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, समांतर माध्य बराबर सभी पदों का योग, सभी पदों का योग, सभी पदों का योग बटा पदों की संख्या। ये आपको फार्मूला अभी तक याद हो गया होगा, पदों की संख्या। ठीक है, देखिए सभी पदों का योग कितना दिया है, यानी कि दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ प्लस दस और बटा पदों की संख्या देखिए एक दो तीन चार पाँच, कितने पद है, पाँच है, सभी को जोड़ लीजिए, जोड़ेंगे तो तीस होगा और बटा के पाँच, पाँच का भाग देंगे हम, पाँच के पाँच का तीस, यानी कितने बार में जाएगा छः, यानी समांतर माध्य इसका कितना आया, समांतर माध्य इसका आया छः। इसमें ऑप्शन में देखिए छः कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए आपके सामने तेरहवां नंबर का सवाल है और इस सवाल को देखिए आपको कैसे लगाना है। यहाँ पे पूछ रहा है कि समांतर श्रेणी दो सात बारह डॉट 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 का दसवां पद पूछ रहा है कि दसवां पद क्या होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे दसवां पद पूछ रहा है तो इसको कैसे लगाना है। ठीक है, देखिए यहाँ पे हल कर देते हैं आपको और सिंपल तरीका से हल लगाएंगे। पहले इसका सर्वांतर ज्ञात कीजिए, सर्वांतर वांतर, सर्वांतर को डी से दिखाते हैं। देखिए सर्वांतर डी हो गया, तो सर्वांतर अभी ज्ञात करना बताया है कि जब दो क्रम की संख्या नजदीक की हो तो अगली संख्या तो पहली संख्या घटा लेंगे, यानी सात में से क्या करेंगे, दो घटाएंगे, कितना हो जाएगा, पाँच होगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ये पहले आना तो इसका प्रथम पद क्या होगा, प्रथम पद, प्रथम पद मतलब ए, ए को प्रथम पद को ए से दिखाते ए बराबर दो, और यहाँ पे पदों की संख्या यानी एन बराबर क्या होगा, देखिए पदों की, यहाँ पे ध्यान दीजिए कैसे लगाना है, पदों की संख्या पूरा डिटेल में एकदम समझिए। पदों की संख्या को किससे दिखाती है, एन, और एन बराबर दसवां पद बारहवां पद जैसे लिखा रहता है तो वही एन की संख्या थी। यहाँ पे एन क्या कितना हो गया, दस है ना, तो दस हो जाएगा। अब देखिए दसवां पद ज्ञात करना है, मतलब देखिए यनवा पद का फार्मूला क्या होता है, यनवा पद का फार्मूला क्या होता है आपका, यनवा पद का फार्मूला होता है कि ए एन बराबर यहाँ पे A plus N minus one into D होता है। देखिए यहाँ दसवां ज्ञात करता है ए दस हो जाएगा, प्रथम पद ए का मान दो है, ठीक है, और यहाँ पे एन का मान कितना है, तो एन का मान दस है, तो दस माइनस एक हो जाएगा, और गुणे डी का मान कितना दिया है, डी का मान पाँच है तो पाँच कर लीजिए, और इसी को बस हल कर लीजिए। देखिए दो प्लस दस में से एक गया नौ और प्लस पाँच, अरे नौ प्लस करें नौ गुणे पाँच, ठीक है। देखिए यहाँ पे दो प्लस नौ पचे पैंतालीस, ठीक। अब ये जोड़ दीजिए, तो जोड़ेंगे तो पैंतालीस में दो जोड़ेंगे तो कितना होगा, सैंतालीस होगा, ठीक है, कितना हुआ सैंतालीस। तो यहाँ पे देखिए दसवां पद कितना आया आपका, सैंतालीस आया ना। तो यहाँ पे ऑप्शन देखें तो पहले वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, यानी सही हो जाएगा। दसवां पद क्या होगा, सैंतालीस। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है। देखिए चौदहवां नंबर का सवाल क्या है, यदि संख्या बीस यक्स तीस समांतर श्रेणी में है तब यक्स का मान होगा, ठीक है। देखिए बीस है और यक्स है और तीस, और समांतर श्रेणी में है तो बीस और तीस के बीच में ही यक्स का मान होना चाहिए। अब ऑप्शन को देखिए, बीस तो बीस तो यहाँ दिया ही है तो बीस तो हो नहीं सकता है, तीस लास्ट में दे दिए तो तीस भी नहीं हो सकता है, पचास तीस से अधिक है तो ये संख्या तो हो नहीं सकता, इसलिए कि बीस और तीस के बीच में ही कोई संख्या होना चाहिए। देखिए आपका बीस भी नहीं हो सकता, तीस भी नहीं हो सकता, पचास क्यों नहीं होगा कि तीस से बड़ा है, ठीक है, तीस से छोटा चाहिए और बीस के बीच में चाहिए। तो पच्चीस जो होगा बीस से बड़ा होगा और तीस से छोटा होगा, यानी इन दोनों संख्या के बीच में है, तो इसका मतलब डी वाला ऑप्शन आपके क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पंद्रहवां नंबर का सवाल, पंद्रहवां नंबर का सवाल अब कैसे लगाएंगे। देखिए श्रेणी सात तेरह और उन्नीस डॉट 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 दो सौ पाँच में पदों की संख्या है, यानी पदों की संख्या ज्ञात करना है कि टोटल पदों की संख्या क्या है। तो पहले नंबर तो यहाँ जब भी ऐसे सवाल मिले आपको तो यहाँ पे पहले लिखना पड़ेगा। देखिए हल कैसे करेंगे, सिंपल तरीका से एकदम सीखिए। देखिए यहाँ पे पहले लिखिए प्रथम पद, क्या लिखेंगे, प्रथम पद। अभी सवाल लगाएं, प्रथम पद मतलब जो पहले लिखा रहेगा वही प्रथम पद होगा। ए का मान कितना हुआ, सात हुआ। और दूसरा नंबर पर निकाले सर्वांतर, क्या निकालेंगे, सर्वांतर। सर्वांतर को दिखाते हैं डी। सर्वांतर निकालना अभी आपको बताएं कि दो नज़दीक की संख्या तो अगली संख्या में से पहली संख्या घटा देंगे, तो तेरह में से क्या करेंगे, सात घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, छः होगा ना, तेरह में सात घटाएंगे छः हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जो ये लास्ट में दिया है ये होता है अंतिम पद। जब लास्ट में दिया है तो अंतिम पद होगा अंतिम पद, और अंतिम पद को किससे दिखाते हैं, स्मॉल एल से। इसका मान कितना है, दो सौ पाँच है। ठीक है, यहाँ पदों की संख्या ज्ञात करना है तो पदों की संख्या क्या है, मान लेते हैं पदों की संख्या एन बराबर क्वेश्चन मार्क। अब देखिए यहाँ फार्मूला आपका बनता है कि अंतिम पद बराबर अंतिम पद बराबर अंतिम पद को एल से दिखाते, एल बराबर होगा A plus N minus one into D. ये फार्मूला होता है आपका, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अब इसी फार्मूला पर रख के सिर्फ केवल हल करना है। चलिए देखिए एल का मान कितना है, दो सौ पाँच है, तो एल की जगह दो सौ पाँच रख लेते हैं। ए का मान कितना है, सात है, तो सात रख लीजिए, प्लस एन का मान ज्ञात करना तो N minus one into D, D का मान कितना आपका है, छः है, तो छः कर लीजिए। ठीक है, देखिए अब क्या करेंगे कि दो सौ पाँच है तो दो सौ पाँच लिखिए और सात को इधर पक्षांतर तो माइनस सात हो जाएगा। यहाँ पे एन माइनस वन और गुणे छः कर लेंगे। ठीक है, अब दो सौ पाँच में से सात घटा दीजिए, देखिए पंद्रह में सात गया आठ हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बचेगा नौ और यहाँ पे बचेगा एक। ठीक है, यहाँ पे हुआ एन माइनस वन गुणे छः हुआ, छः गुणा में तो पक्षांतर में करेंगे तो इसके बटा में हो जाएगा, तो एक सौ अंठानवे बटा के छः हो जाएगा, यहाँ पे एन माइनस वन हो जाएगा। देखिए कटाएंगे तो छत्तीस अट्ठारह छत्तीस अट्ठारह यानी कि तैंतीस हुआ, कितना हुआ तैंतीस, तो एन माइनस वन बराबर तैंतीस। अब एक माइनस और पक्षांतर कर लीजिए तो तैंतीस और एक इधर आएगा तो प्लस एक हो जाएगा एन, तैंतीस एक कितना हो जाएगा, तैंतीस एक चौंतीस, यानी कि एन जो हुआ पदों की संख्या कितना हुआ, यहाँ पे ध्यान दे देखिए आप, तो यहाँ पे पदों की संख्या आप क्या माने थे एन ना, यहाँ पे एन का मान चौंतीस आया तो पदों की संख्या कितना हुआ चौंतीस हुआ। तो इसका सही जवाब देखिए कौन सा सही होगा, तो ए वाला आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो जितने भी सवाल बताएं बहुत सिंपल तरीका से आपको एकदम सिंपल तरीका से सवालों को बताएं हैं। ठीक है, इसी प्रकार से आपको प्रत्येक दिन आपको प्रत्येक जो वायरल पेपर है आप सभी को हल करा रहे हैं। यूपी बोर्ड के द्वारा जो वायरल पेपर किया गया वो भी साथ में हल करा रहे हैं और सभी इंपॉर्टेंट जो मैथ के क्वेश्चन है सभी आपको हल करा रहे हैं। यहाँ पे आपको समांतर श्रेणी के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, द्विघात समीकरण के और दो चर वाले रैखिक समीकरण के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं। यही बहुविकल्पी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। जितने भी प्रश्न कराते हैं हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड के एग्जाम में सभी आने वाले सवाल ही होते हैं। ठीक है, फालतू का सवाल एक भी नहीं कराते हैं। ठीक है, तो आप वीडियो को लास्ट तक देख के सभी क्वेश्चन को एकदम सिंपल तरीका से सीखा कीजिए और इस पर अधिक से अधिक प्रैक्टिस किया कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से आप अपनी तैयारी को जारी रखिएगा। आपका जो बोर्ड का एग्जाम आप सभी को पता है कि बाईस फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें।